क्या आपका भी बहुत ज़्यादा हेयरफॉल हो हो के आपकी स्कैल्प दिखना स्टार्ट हो गई है, आपके गंजापन बढ़ता ही जा रहा है एंड नए बालों की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रही है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है because आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में जो Remedy शेयर करने वाली हूँ ना गाइस, वो आपका गंजापन बिल्कुल ख़त्म कर देगा, आपके नए बालों की ग्रोथ करेगा एंड साथ ही आपका हेयरफॉल भी रोकेगा एंड बालों को नई चमक देगा। क्योंकि इस Remedy में जो इंग्रेडिएंट मैंने यूज़ में लिए हैं वो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली वर्क करते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट देते हैं। आपको एक ही बार के यूज़ में आपको अपने बालों में रिज़ल्ट दिखेगा एंड ये इंग्रेडिएंट हमारे बालों के लिए एक वरदान की तरह वर्क करते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कि इस Remedy को यूज़ कैसे करना है, इस Remedy को बनाना कैसे है। बनाने के बाद में इसको यूज़ करने का तरीका सबसे ज़्यादा मैटर करता है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा olive oil. Friend, olive oil हमारे बालों की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करता है। ये हमारे बालों की ग्रोथ में हेल्प करता है, हमारे इची स्कैल्प को दूर करता है। अगर आपके बहुत ज़्यादा डेंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उसमें भी olive oil काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिवली वर्क करता है। ये हमारे नए बालों की ग्रोथ करता है। तो आपको जितना एक बार में यूज़ में लेना है उतना आप olive oil इसमें ऐड कर दीजिए, एक बॉल में ले लीजिए। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से ले लिया है इसे olive oil को। एंड इसके बाद में नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है एलोवेरा जेल। आपके पास में जो भी कंपनी का हो आप वो ले लीजिए। आप चाहे तो फ्रेश भी ले सकते हो, अगर आपके पास में फ्रेश नहीं है तो आप मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको एक चम्मच के करीब आपको एलोवेरा जेल इसमें ऐड करना है। एलोवेरा जेल हमारे बालों में एक नई शाइन ऐड करता है, इसलिए हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। एंड नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है एक आंवला। तो यहाँ पे मैंने आंवला को घिस के इसका जूस अलग से निकाल लिया है। तो ये मैं इसमें पूरा ऐड करने वाली हूँ। यहाँ पे हमें केवल एक ही आंवला चाहिए। एंड गाइस, ये Remedy आपको फ्रेश बना के फ्रेश ही यूज़ में लेना है, तभी आपको काफ़ी इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। आपको हम तीनों इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर आंवला हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, ये हमारे बालों को नई चमक देता है एंड साथ ही हमारे बालों की ग्रोथ को बूस्ट करता है, हमारी स्कैल्प को मजबूत बनाता है, नए बालों की ग्रोथ को हेल्प करता है एंड बेबी हेयर्स को ग्रो करता है। अगर आपका गंजापन बढ़ता ही जा रहा है तो आंवला आपके लिए बहुत ही मैजिकली वर्क करने वाला है। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ इसको यूज़ कैसे करना है। आपको इसे नॉर्मली जैसे आप ऑयलिंग करते हो उसी तरीके से आपको इसे यूज़ में लेना है। अच्छे से अपने स्कैल्प में मसाज करनी है एंड एक से डेढ़ घंटे बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। इसे वीक में आपको दो बार तो करना ही है ताकि आपको रिज़ल्ट इसका देखने को मिले।
एंड इसको अच्छे से स्कैल्प में मसाज करनी है, या फिर आपका जहाँ पे आपको लग रहा है कि हमारी स्कैल्प दिखना स्टार्ट हो गई है तो उस जगह पे इस ऑयल से आप वहाँ पे अच्छे से मसाज कीजिए। पाँच से दस मिनट तक उस जगह पे इस ऑयल को अप्लाई करके फिर पाँच से दस मिनट तक आपको इसे मसाज करनी है। अगर ऑयल बच जाता है तो आप इस आप स्प्लिट एंड्स पे भी या अपनी हेयर लाइन पे भी अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज़ केवल इसे आप अपने स्कैल्प में भी लगा लोगे तो आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड उसके बाद में आप कर लीजिए हेयर वॉश। अप्लाई करने के एक से डेढ़ घंटे बाद आपको हेयर वॉश करना है। वीक में दो बार यूज़ करना है। आपको इसका बहुत ही इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। Thank you so much. Subscribe for more.